अगर आप भी BPSC tre 4.0 की तैयारी कर रहे हैं वर्ग छठी से 8वीं, 9वीं से 10वीं और 11वीं से 12वीं के लिए, तो ये सेशन आपके लिए है, क्योंकि मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर आप इंग्लिश के यानी कि अंग्रेजी के शिक्षक बनना चाहते हैं तो किस एरिया से कितने और कैसे सवाल बन रहे हैं। तो अंत तक बने रहिए मेरे साथ। अगर हम बीपीएससी के पास्ट ईयर एग्जाम्स की बात करें तो हमारे पास TRE 3.0 री एग्जाम एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल सेट कर रहा है, जहां से हम सिलेबस की पैटर्न और ट्रेंड्स को समझ सकते हैं, क्योंकि तीनों ही वर्गों में 35-35 questions each were asked. अब इन 35-35 ईच क्वेश्चंस को मैंने बहुत ही डीपली एनालाइज किया है और उसके बेसिस पर एक ट्रेंड क्रिएट किया है। ये ट्रेंड आपको आपके आने वाले एग्जाम के लिए यानी 4.0 के लिए बहुत मदद करेगा। एक बार इसको समझ लेते हैं। अगर हम मान के चल रहे हैं कि एवरेज 35 क्वेश्चंस ही हैं जो हमारे पेपर में बनने वाले हैं तीनों ही वर्गों के लिए, तो इसमें से आप बाइफर्केशन कर सकते हैं 5 क्वेश्चंस एंड 35 क्वेश्चंस की, जिसमें से 5 क्वेश्चंस एंड 30 क्वेश्चंस की। 30 क्वेश्चंस आपके कैनोनिकल क्वेश्चंस हैं जो कोर लिटरेचर से पूछे जाते हैं। कोर लिटरेचर से मेरा मतलब है questions based on poetry, drama, fiction, non-fiction, literary history, etc. And then remaining 5 questions are being asked on miscellaneous topics such as awards, figures of speeches, prosody, etc. अभी भी हम मान के चल सकते हैं कि मैक्सिमम से मैक्सिमम मिसलेनियस टॉपिक्स के क्वेश्चंस 5 ही रहेंगे, 5 से कम भी हो सकते हैं, लेकिन this is the highest number जो यहाँ पर जा सकता है। अगर हम बात करते हैं कोर लिटरेचर की, तो वहां से आपके मेजॉरिटी क्वेश्चंस बन रहे हैं। तो एक और एस्टिमेट लगा लेते हैं अब कि ये जितने भी कोर लिटरेचर के एरियाज हैं, American, Indian, non British, British, इसमें से कितने कितने क्वेश्चंस आएंगे। तो अमेरिकन से पर पेपर में अगर देखूं, हार्डली कोई किसी पेपर में 0 क्वेश्चन है, किसी पेपर में 1 क्वेश्चन है। इंडियन की भी अगर मैं बात करूं तो हर पेपर में 1 से 2 क्वेश्चंस आपको देखने को मिल रहे हैं, इससे ज़्यादा नहीं देखने को मिल रहे। When I talk about non British literature, ज़्यादा एरिया से क्वेश्चंस नहीं बने हैं, यानी कि मैं कहूँ कि कैनेडियन, ऑस्ट्रेलियन से बहुत बने हो, नहीं बने हैं। चिनुआ अचीबी पे क्वेश्चन बना है, तो कैनोनिकली अगर हम देखें तो यहाँ पर भी आपको 0 to 2 questions maximum देखने को मिल सकते हैं कि मान लीजिए एक अफ्रीकन लिटरेचर से क्वेश्चन पूछ लिया और कल को हो सकता है, क्योंकि बीपीएससी अपनी रेंज बढ़ा सकता है यहाँ पर, तो वो 2 क्वेश्चंस यहाँ से पूछ ले। सो ये एक रेंज चल रही है हमारी जहाँ से आपके क्वेश्चंस बनेंगे। अब आपकी जो रेंज बचती है regarding British literature, this will be somewhere between 32 to 35 questions.
तो एक प्रोबेबिलिटी तो आप यही मान के चलो कि ब्रिटिश लिटरेचर से ही 35 के 35 सवाल आएंगे। दूसरी प्रोबेबिलिटी ये है कि अगर वो कम से कम भी कर देते हैं तो भी 32। अगर मैं ये पूरा नंबरिंग के हिसाब से आपको बताना चाहूँ तो मैं थोड़ा सा इसको और चेंज कर सकती हूँ। यहाँ पर मान लीजिए ये जो हमने अपर लिमिट ली है, इतने मैक्सिमम क्वेश्चंस नॉन ब्रिटिश से बन जाते हैं, तो भी 30 क्वेश्चंस मिनिमम ब्रिटिश से पूछे जाएंगे और मैक्सिमम से मैक्सिमम हम 34 का नंबर ले लेते हैं। मैं बिल्कुल मैथ्स को पक्का कर देती हूँ यहाँ पर, तो इतने क्वेश्चंस एटलीस्ट फिर भी आपके ब्रिटिश से बनेंगे। तो इससे आपको क्या सीखने को मिलता है ये समझने की कोशिश कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो ये समझ लो कि अगर आपने और बाकी के कितने भी टॉपिक्स पढ़ लिए नहीं पढ़ लिए, डज not matter. अगर आपका ब्रिटिश लिटरेचर स्ट्रॉन्ग नहीं है तो आप क्वेश्चंस को अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे। दूसरी बात, अगर आप नॉन ब्रिटिश लिटरेचर को छोड़ भी देते हैं तो भी आप 1 से 3 क्वेश्चंस, 1 से 2 क्वेश्चंस के नुकसान में रहेंगे, ज़्यादा नुकसान यहाँ नहीं रहेगा। इसकी जगह आप मार्क्स उठाने की कोशिश करिए इस मिसलेनियस पोर्शन से। क्यों? क्योंकि इस मिसलेनियस पोर्शन को आप कम से कम टाइम देकर यहाँ से ज़्यादा रिजल्ट निकाल सकते हैं। बेसिकली ये जो 5 क्वेश्चंस है, ये मार्क्स स्कोर करना आपके लिए कंपेरेटिवली ईजियर है एज कम्पेयर टू ये वाला पोर्शन। रीज़न मैं समझा देती हूँ आपको। इतना 4 से 5 क्वेश्चंस की जो मेहनत है वो पूरे अमेरिकन, पूरे इंडियन, पूरे नॉन ब्रिटिश पे डालनी पड़ेगी, which is a very lengthy task. So essentially इस पोर्शन का ROI काफ़ी लो है। अगर मैं बात करूँ इस पोर्शन की, तो इन 4 से 5 क्वेश्चंस को 100% एक्यूरेसी से सॉल्व करने के लिए आपको बहुत कम टाइम देना है। आप लिटरेरी डिवाइसेस को 2 से 3 दिन दीजिए। अवार्ड्स कोई एक दिन बैठ के प्रिपेयर करने वाले नहीं है because बहुत रट्टा है वहाँ पर, तो उसको आप डेली बेसिस पे थोड़ा थोड़ा करके रीड कर सकते हैं। प्रोसोडी एक दिन का टॉपिक है, तो आप within a span of 3 to 5 days आप ये 5 क्वेश्चंस को सिक्योर कर सकते हैं। इस पोर्शन का ROI exceptionally high है। इसका मतलब है जब हम टाइम और उसके बेसिस ऑफ रिटर्न की बात करते हैं तो ये पोर्शन काफ़ी यूनिक और अच्छा पोर्शन है। दूसरा आपका जो एसेंशियल फोकस है वो ब्रिटिश लिटरेचर पर रहना चाहिए। तो मैं अंडरलाइन कर देती हूँ उन पोर्शंस को जहाँ से ज़्यादा सवाल बन रहे हैं, यानी British literature is your point of focus number 1 and second will be this miscellaneous portion, this should be your point of focus number 2। जब ये सब कर लिया है, अब उसके बाद जब आपके पास टाइम बच रहा है अगर, तो थोड़ा सा आप रीडिंग यहाँ से कर सकते हैं। वो भी मैंने आपको दूसरे एक सेक्शन से बता दिया। आप अमेरिकन, इंडियन, अफ्रीकन कुछ फेमस ऑथर्स के नाम ले लीजिए, 15-20 ऑथर्स, 20-25 ऑथर्स सभी कंट्रीज से निकाल लीजिए और उनके वर्क्स देख लो बस, मतलब सिर्फ उनके बिब्लियोग्राफी भी अगर कवर कर लोगे इतना भी will be good for you. आप कैरेक्टर्स भी कवर कर सकते हैं, उससे ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है because उससे ज़्यादा आपको कोई फ़ायदा नहीं देने वाला है। बचा हुआ पोर्शन, बचा हुआ टाइम आप अपना ग्रामर, वोकैबुलरी और आरसी पे इन्वेस्ट करें, क्योंकि ऑफकोर्स वहाँ से भी क्वेश्चंस बनेंगे, 45 क्वेश्चंस, तो वहाँ से भी आपको मार्क्स पिकअप करने होंगे।
तो ये था मेरा एस्टिमेट डियरेस्ट लर्नर्स आपके अपकमिंग BPSC tre 4.0 के लिए तीनों ही वर्गों की तैयारी में। मैं फिर से बता देना चाहती हूँ, ये ट्रेंड जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया है ये एक एस्टिमेशन है, एक प्रोजेक्शन है, मैं प्रिडिक्शन नहीं कर रही हूँ, क्योंकि बीपीएससी का ट्रेंड रहा है वो हर बार हर साइकिल के साथ अपने कैंडिडेट्स को सरप्राइज और शॉक कर देता है। तो क्योंकि ये कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं, तो अब एग्जैक्टली पैटर्न क्या रहेगा अपकमिंग एग्जाम में वो तो वक्त ही बताएगा, लेकिन अभी के लिए तैयारी करने के लिए ये एक बहुत ही एक्यूरेट एस्टिमेट, एक बहुत ही एक्यूरेट प्रोजेक्शन है जो मैंने आपके लिए की है। आप इसके हिसाब से ज़रूर अपनी तैयारी करें एंड ये तैयारी अगर आपने बहुत अच्छे से कर ली then आप 100% श्योर हूँ कि आप अपने लिटरेचर के क्वेश्चंस में से 35 में से 30 प्लस क्वेश्चंस ठीक ही करके आएंगे। So that's all for today. Thank you so much everybody for watching this session. अगर आप BPSC tre 4.0 वर्ग छठी से 8वीं, 9वीं से 10वीं और 11वीं से 12वीं की बहुत ही बेहतरीन और बढ़िया तैयारी करना चाहते हैं, सिलेक्शन ओरिएंटेशन वाली तैयारी, तो उस तैयारी के लिए आप जुड़ सकते हैं मेरी लाइव क्लासेस के साथ जो कि करंटली रन कर रही हैं adda247 की एप्लीकेशन और वेबसाइट पर। इन क्लासेस में जुड़ने के लिए आप हमारी एप्लीकेशन या वेबसाइट पर जाकर मेरे बैच में एनरोल कर सकते हैं। एनरोल करते वक्त डिस्काउंट कूपन कोड यूज़ कर लीजिएगा Y542, और इस कोड को अप्लाई करके आपको बैचेस पे वैलिडिटीज़ भी एक्सटेंडेड हो जाएंगी और मैक्सिमम से मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिल जाएगा। आपको दिखा भी देती हूँ एक बार बैच में एनरोल कैसे करना है। हमारी एप्लीकेशन वेब पेज का हेड पेज कुछ इस तरीके से दिखेगा। अपना कोर्स सिलेक्ट कर लेना गवर्नमेंट जॉब एग्जाम्स में टीचिंग में मान लीजिए आप बिहार शिक्षक भर्ती 6 to 8 की तैयारी कर रहे हैं, इन that case आप इस पे आ सकते हैं। मैं सजेस्ट करूंगी सभी कैंडिडेट्स को कि आप बिहार शिक्षक भर्ती के महापैक में एनरोल करें। महापैक का फ़ायदा क्या है, इसमें आपको बिहार एस्टेट की तैयारी भी मिल जाएगी, इसमें आपको नॉन टीचिंग और टीचिंग सभी एग्जाम्स की तैयारी, सभी सब्जेक्ट्स की तैयारी एक साथ मिल जाती है। प्लस इसमें आपको हमारी टेस्ट सीरीज़ भी मुफ्त मिलेंगी। अगर आप किसी एक बैच को लेते हैं तो उसमें आपको टेस्ट सीरीज़ नहीं मिलती है और ना ही आपको उसमें किसी दूसरे एग्जाम का एक्सेस मिलता है। इसमें आपको exams, multiple Bihar related exams का, टीचिंग एग्जाम्स का और नॉन टीचिंग एग्जाम्स का एक्सेस मिल जाएगा और साथ ही साथ टेस्ट सीरीज़ भी मुफ्त में मिलेंगी। साथ ही साथ आपको हमारी 33 ई बुक्स भी फ्री में मिलेंगी, जहां से आप अपने जनरल पेपर की बहुत बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। डिस्काउंट अवेल करने के लिए यहाँ कूपन कोड एंटर करने की स्पेस मिलेगी, कोड एंटर कर लेना Y542 और ये 10,000 का बैच आपको महज 2,000 रुपये में मिल जाएगा। एप्लीकेशन पे इससे भी सस्ता मिलेगा, सो वहाँ पर भी आप जा सकते हैं एप्लीकेशन पर और मैक्सिमम डिस्काउंट अवेल करने के लिए। Thank you so much.